नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुदीप और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि soft skills क्या होती है। इसको अगर मैं एक सेंटेंस में बताऊं तो जो खूबियां हमें समाज में अच्छे रिश्तों को बनाने में और काम को अच्छे से करने में मदद करती है वही होती है soft skills. अब इसके कुछ examples मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, उनको एक बार मैं पढ़ के सुनाता हूँ जिससे कि आपको समझने में और भी आसानी हो। Team work, leadership, time management, persuasion, communication, creativity, decision making, stress management, self motivation, ability to work under pressure, empathy और लिसनिंग टू अदर्स इत्यादि जो पर्सनल ट्रेट्स है ये soft skills के अंदर पड़ते हैं। अब यहाँ पे मैं और एक चीज भी कहना चाहूंगा कि ये skills सिर्फ आपको जॉब पाने में ही हेल्प नहीं करती है या फिर business रन करने में ही हेल्प नहीं करती है, ये आपके जीवन को अच्छा बनाती है। अब यहाँ पे मैं और एक टर्मिनोलॉजी को भी इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा जो कि है hard skills या फिर Technical skills. आपके पास जो Technical knowledge है, किसी काम को करने के लिए जो नॉलेज आपको लगेगी वही होती है hard skills. मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल देता हूँ। दो साइकिल रिपेयरिंग के शॉप्स थे, अब दोनों ही सेम चार्ज लेते थे और दोनों के पास ही सेम skills थी, यानी कि दोनों ही आपको सेम आउटपुट भी देते थे। लेकिन पहले वाले शॉप में ज्यादा कस्टमर्स आते थे। जब इस चीज को एनालाइज किया गया तो पाया गया कि जो पहला वाला शॉप ओनर है वो लोगों से अच्छे से कम्युनिकेट कर सकता है, वो लोगों से अच्छे से बात करता है, लेकिन जो दूसरा वाला शॉप ओनर है वो लोगों से उतने अच्छे से बात नहीं करता और इसी एक बेनिफिट की वजह से पहले वाले शॉप ओनर के पास ज्यादा कस्टमर्स भी जाते हैं। मैं और एक एग्जांपल आपको देता हूँ। ए और बी दो लोग थे और दोनों को ही सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया, दोनों के पास ही सेम सेट ऑफ skills थी उस काम को करने के लिए, लेकिन ए ने बहुत ही अच्छे से काम को किया। ऐसा क्यों? क्योंकि वो काम बहुत ही स्ट्रेसफुल था और ए स्ट्रेस के अंदर अच्छे से काम कर सकता था और यही रीजन बना ए के अच्छे आउटपुट का। अब जैसे hard skill या फिर Technical skills आप स्कूल, कॉलेज या फिर कोर्सेज के माध्यम से सीख सकते हैं, क्या soft skills भी सीखा जा सकता है? हाँ, जरूर सीखा जा सकता है, लेकिन इसको सीखने में समय लगता है, आपको एक्सपीरियंस गेन करना पड़ेगा और सिर्फ एक कोर्स देख के आप इसको नहीं सीख सकते। ये टाइम के ऊपर डिपेंड करता है और आपके एक्सपीरियंस के ऊपर भी डिपेंड करता है। लेकिन मैं आखिर में कुछ टिप्स आपको दूंगा कि कैसे आप इन skills को बिल्ड कर सकते हैं। मैंने जो examples आपको दिया उनको अगर आपने गौर से सुना होगा तो एक चीज आपने जरूर नोटिस की होगी कि ये सभी examples हमारे इमोशंस से जुड़े हुए हैं और soft skills भी हमारे इमोशंस से जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे और एक डिफरेंस भी है, hard skills को आप मेजर कर सकते हैं लेकिन soft skills को मेजर करना उतना आसान नहीं है। अगर कंक्लूजन में मैं कहूँ तो दोनों का ही जरूरत है, हमें hard skills की भी जरूरत है और soft skills की भी जरूरत है जीवन को अच्छे से जीने के लिए। Technical knowledge के अलावा आप कोई भी काम को अच्छे से नहीं कर सकते। आप अगर एक स्टोरी लिख रहे हैं और वहां पे बार-बार ग्रामेटिकल मिस्टेक्स कर रहे हैं तो रीडर का एक्सपीरियंस खराब हो जाता है। वैसे ही उस स्टोरी के अंदर आपने अगर इमोशंस नहीं लाए तो भी रीडर का एक्सपीरियंस खराब हो जाता है। इसीलिए हमें दोनों की ही जरूरत है, soft skills की भी जरूरत है और hard skills की भी जरूरत है। अब हम इनको कैसे डेवलप करें?
मैं इस वीडियो में सिर्फ चार टिप्स दूंगा। अगर आपको इसके बारे में और भी ज्यादा जानना है तो जरूर कमेंट्स में लिखिए और मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। पहला जो टिप है वो है रीडिंग बुक्स। किताबों के अंदर से आप किसी के लाइफ एक्सपीरियंसेस ले सकते हैं। उसने उसके जीवन में जो सीखा वही आपके साथ शेयर कर रहे हैं और उस एक्सपीरियंस को आप ले रहे हैं, तो मतलब कितना ज्यादा आप एडवांस हो जाएंगे। इसलिए किताबें पढ़ना जरूरी है। जिसके पास ये माइंडसेट है कि कॉलेज को पास आउट करने के बाद हमें कुछ भी सीखने की जरूरत नहीं है, वो जीवन में कभी भी सुखी नहीं रह पाएगा या फिर ऊंचाइयों को छूने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। इसीलिए हमें हमेशा एक लर्निंग माइंडसेट रखना चाहिए और soft skills को सीखने के लिए भी ये माइंडसेट बहुत ही जरूरी है। तीसरा पॉइंट है ऑब्जर्व अदर्स। अगर आप दूसरों को देखेंगे तो दूसरों से सीख भी सकते हैं। दूसरों को देख के जज मत कीजिए, उनको ऑब्जर्व कीजिए, उनको देखिए कि क्या मैं इससे ले सकता हूँ, क्या ये अच्छा कर रहा है, क्या ये बुरा कर रहा है, और उनकी अच्छाइयों को लीजिए और बुराइयों को नकार दीजिए और इसी तरीके से आप दूसरों को देख के सीख पाएंगे। चौथा पॉइंट है get out of your comfort zone. हमने एक कंफर्ट जोन बनाया हुआ है कि हम इसके ऊपर नहीं जाएंगे, तो उस कंफर्ट जोन से निकलने की कोशिश कीजिए, उसके बाहर भी जाइए।
आज का ये वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और अगर अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए मेरे चैनल को, बेल बटन को क्लिक कीजिए मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए। आपके साथ फिर से मुलाकात होगी शायद किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।